हालो गाइज आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूटूब शैनल टौप परसेंट पर जैसा कि हमने अभी सुभा डाला था कि जो रिजल्ट की डेट है वो आ चुकी है काउंसलिंग डेट है वो कब से कब तक है वो सारी चीज़े मैं बता चुका हूँ सुभाई वाली क्लास में इस टाइम पर हम बता रहे हैं जो काउंसलिंग फीस है वो भी लखनो इंवस्टी ने जारी कर दिया है एड़िशन फीस कितनी पड़ेगी वो भी जारी कर दिया है औ तो हम सारी चीज़ें आपको एक एक करके बता रहे हैं लेकिन उसके पहले अगर आप नए हो अपने इस चैनल टॉपर सिंट पर तो आप पहले इसको सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन दबा लीजिए अगर आप बेड़ कर रहे हो या किसी भी गवर्मेंट जॉब की आप त्यारी कर रहे हो चलिए मैं बात करता हूं कॉंसलिंग फीस की तो भाई मेरे जो कॉंसलिंग फीस है उसकी अकर हम बात करें तो वह निर्धारित की गई है 5750 रुपे टोटल कितनी हो गई 5750 आप लिख लीजिए कहीं पर टिक है जिस में से 750 जिस स्कूल को आप जिस स् 750 रुपए जो निर्धारित की गई है उसमें से जो आपने 5750 जमा कर देंगे वो कड़ जाएगी यानि कॉलेज में जो फीज जमा होगी वो 42,000 या 43,000 के आसपासी टोटल जमा होगी समझ में आगे बात यानि अब जो फीज जो सरकारी होती हो 41-42,000 रुपए ही होती है लेकिन अब कुछ कॉलेज वाले अपने हिसाब से कुछ मैसे और ले लेते हैं लोगों से बच्चों से बहुत सारे लोगों से ले लेते हैं ठीक है तो वो अपने हाले कॉलेज के हिसाब से होता है या आपके जो ब्योहार है आप उस कालेज में आपको कोई जानता है या आपका है तो आप वहाँ पर सिर्फ कुछ डिस्काउंट करवा सकते हैं यानि सब करा ले यानि अधिक्तम जो फीस है वह 15280 ही पड़ेगी अगर आप चाहोगे तो कुछ ना कुछ वहाँ पर कम हो जाता है ठीक है चलिए बात यह हो गई आपकी काउंसलिंग फीस और एडमिसन फीस के आसपास में है तो जो आप 5750 हैट को यह सब मिला कर 51-52 बनेगा यह मा सोचेगा कि 52-52 उदार और 57-52 ऐसा कुछ नहीं होगा बावन हजार के अंदर हो जाएगा और इस बावन हजार में भी अगर आपकी सब कुछ सही है आपका कोई वहाँ जानने पहचानने वाला कॉलेज म उसके एक हपते पहले आप मान के चल दीजिए यानि आज आपकी तारीक है 21 तो इसके आपके 4-5 या एक हपते या 10 दिन में यह आपकी एंसर की आज आएगी कोई भी डेट नहीं बताया है बस लकनो इनुश्टी में यह कहा गया है कि जल्द ही एंसर की जारी कर दीजाएग अगर कोई doubt है तो आप मुझे whatsapp भी कर सकते हैं मिलते हैं हम लोग अपनी अगली class में कुछ अच्छी खबर के साथ अब तक के लिए खुश रही है